नमस्कार बच्चों, आज हम लोग Jharkhand Board का जो मॉडल पेपर आया हुआ है 2022 के लिए, 2022 में जो एग्जाम होगा उसके लिए मॉडल पेपर आया हुआ है। और मॉडल पेपर का Set 2, आज हम लोग Set 2 सॉल्व करेंगे। पिछले वीडियो में हम लोगों ने सेट 1 सॉल्व कर लिया था और सब्जेक्ट है mathematics, तो mathematics के मॉडल पेपर का Set 2 हम लोग आज सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, जो कि Jharkhand Board का मॉडल पेपर है, ऑफिशियल मॉडल पेपर है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। और बच्चों उम्मीद करते हैं कि आप लोग ये 5 सेट का है, अगर ये पांचों सेट आप अच्छे से बना लेते हैं तो आपको अच्छी मार्क्स आएगी, उसकी गारंटी है। ठीक है, तो बच्चों आप लोग अगर पिछला वीडियो नहीं देखें तो वो भी आप लोग जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा वो वीडियो, इसी के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप जाके देख सकते हैं वीडियो। ठीक है बच्चों, और हम लोग जो है स्टार्ट कर रहे हैं आज Set 2, Set 2 को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। Set 2 जो हमारा mathematics का है वो सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, तो अभी देखो हमारा <clears throat> क्या है तुम्हारा सामान्य निर्देश, ये तो हम लोगों ने पिछले वाले वीडियो में भी देखा था कि टोटल क्वेश्चन हमारा 19 है। 19 क्वेश्चन को 3 हिस्सों में बांटा गया है, 3 हिस्सों में बांटा गया है। पहला हिस्सा जो है से तुम्हारा सेक्शन ए है, उसमें 1 से लेके 7 तक क्वेश्चन है और सारे दो-दो मार्क्स के क्वेश्चन है। सारे कितने कितने के, दो-दो मार्क्स के क्वेश्चन है। आपको कोई 5 देना है, आपको किसी भी 5 का आंसर देना है। ठीक है, फिर लेके आ 8 से लेके 14 तक ये तुम्हारा दूसरा सेक्शन है, सेक्शन बी है तुम्हारा, और इसमें 3-3 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो आपको इसमें से कोई भी 5 देना है। 8 से लेके 14 तक में आपको कोई भी 5 क्वेश्चन का आंसर देना है। ठीक है बच्चों, कोई भी 5 क्वेश्चन का आंसर देना है। और 15 से लेके 19 तक जो हमारा है वो हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है, सेक्शन सी है, तीसरा सेक्शन है, और इसमें से सारा का 5-5 मार्क्स है, आपको कोई भी 3 क्वेश्चन का आंसर देना है, 3 प्रश्नों के उत्तर दीजिए और सबका 5-5 अंक है। ठीक है, ये तो आपको पहले से भी पता है, है ना। तो हम लोग चलो अब चलते हैं क्वेश्चन पर। देखो हमारा ये पहला क्वेश्चन है सेक्शन ए का पहला क्वेश्चन सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। ये हम लोग Term 2 वाला जो मॉडल पेपर है वो हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। तो देखो ये इंटीग्रेशन का सम है, तो सॉल्यूशन क्या है हमारे पास, I equals to integration root under x minus one by root under x का होल स्क्वायर डी एक्स। तो हम लोग को यहाँ पर पहले सबसे पहले क्या करना है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर पर इसको तोड़ देना है। तो हम लोगों को फॉर्मूला पता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर जो होता है वो होता है a square plus b square minus two a b, ये होता है। तो इसी पर हम लोग इस वाले को पहले आराम से ब्रेक कर लेंगे। ठीक है, तो तोड़ देते हैं यहाँ से। तो क्या आ रहा है तुम्हारा, देख लो, रूट एक्स का स्क्वायर है, रूट एक्स का स्क्वायर है, तो यहाँ पे रूट एक्स ए स्क्वायर मतलब रूट एक्स का square plus one by रूट एक्स का स्क्वायर और minus two into root x into one by root x, two a b हो गया। तो यहाँ से root x root x cancel हो गया और इस पूरे के लिए हमारा क्या है इधर फिर डी एक्स है। तो आई का वैल्यू देखो यहाँ से क्या आ रहा है, यहाँ पर रूट एक्स का स्क्वायर एक्स आ रहा है plus one by root x का स्क्वायर वन बाई एक्स आ जाएगा और माइनस टू और साथ में क्या आ गया डी एक्स। तो आप चाहो तो इसको तीन अलग अलग बना के तीन अलग अलग हिस्सों में तोड़ लो, x d x plus integration one by x d x minus two बाहर ले रहे हैं और ये रहा डी एक्स। और इस तरह से क्या आ गया तुम्हारा, तो this implies I equals to x का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा, है ना, एक्स का integration x square by two हो गया, प्लस वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन लॉग एक्स हो गया और माइनस टू डी एक्स का इंटीग्रेशन एक्स और प्लस कॉन्स्टेंट सी। तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। देखो सेकंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, find the order and degree of the following differential equation. कहता है ये जो डिफरेंशियल इक्वेशन है इसका ऑर्डर और डिग्री निकालना है। तो साफ साफ देख लो यहाँ पर गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन जो है, गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन जो हमारा है वो है d two y by d x square, d two y by d x square का होल क्यूब प्लस है ना d y by d x का होल स्क्वायर प्लस क्या है तुम्हारा cos d y by d x और प्लस इलेवन इक्वल्स टू जीरो, ये रहा तुम्हारा। तो यहाँ पर साफ देखो कि order order of differential equation, order of differential equation equals to, सबसे पहले देखना है कि कितने बार डिफरेंशिएट हुआ है। तो यहाँ पर साफ दिख रहा है कि दो बार d two y by d x square है, ये दो बार डिफरेंशिएट हुआ है, तो इसका ऑर्डर तो क्या होगा, दो हो जाएगा। इसका जो ऑर्डर है वो तो हमारा दो हो गया। और डिग्री की अगर हम बात करें, degree of differential equation, degree of differential equation, अच्छा डिग्री, अच्छा तुम देखो यहाँ पर आ, सबसे पहले तो ढूंढना पड़ता है कि क्या ये जो मेरा डिफरेंशियल इक्वेशन है वो पॉलिनोमियल है या नहीं है। तो तुम देखोगे कि यहाँ पर ये वाला जो टर्म है, ये वाला जो हमारा टर्म चल रहा है, ध्यान दो, ये वाला जो हमारा टर्म चल रहा है ये है कॉस और dy by D x. तो कॉस का जो इनपुट है वो डेरिवेटिव आ गया। तो याद रखना किसी भी फंक्शन का इनपुट अगर डेरिवेटिव आ जाए, dy by D x आ जाए, d two y by d x square आ जाए, किसी फंक्शन का इनपुट, जैसे यहाँ कॉस का, कॉस के अंदर वाला फंक्शन, कॉस के अंदर में फंक्शन हो जाए, जैसे e to the power x होता है, तो मतलब इंटरनल फंक्शन में, किसी फंक्शन के अंदर वाले फंक्शन में अगर d y by d x, d two y by d x square इस तरह का चीज आ जाएगा तो उसका डिग्री डिफरेंस, उसका डिग्री जो होता है वो डिफाइंड नहीं होता है, तो इसका कोई भी डिग्री नहीं है, है ना। तो degree of differential equation is not, यहाँ पर हम लोग क्या बोल सकते हैं, नॉट डिफाइंड। ये डिफाइंड ही नहीं, इसका डिग्री है ही, इसका डिग्री बहुत पता ही नहीं सकते हैं, नॉट डिफाइंड, ठीक है। इसका डिग्री जो है ना डिफाइंड नहीं है, क्योंकि ये फंक्शन जो है हमारा वो पॉलिनोमियल फंक्शन नहीं है, डिफरेंशियल इक्वेशन जो है ये पॉलिनोमियल नहीं है, इसी वजह से इसका डिग्री डिफाइंड ही नहीं है, यहाँ पे इसका डिग्री नहीं होगा, सिर्फ ऑर्डर होगा दो। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। तो यहाँ पर इस, जो है कंफ्यूज मत करना, बहुत बच्चे इसका डिग्री जो है ना तीन लिख देते हैं, बट इसका डिग्री तीन नहीं होगा, इसका डिग्री डिफाइंड ही नहीं होगा। ठीक है बच्चों, चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है find a unit vector in the direction of the vector. तो देखो सोल्यूशन जो वेक्टर दिया हुआ है, मान लेते हैं लेट वेक्टर ए वो है तुम्हारा i plus j minus k, तो देन मैग्नीट्यूड ए क्या आ जाएगा तुम्हारा, मैग्नीट्यूड ए आ गया तुम्हारा रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर और प्लस माइनस वन का स्क्वायर, ये आ गया। तो ये क्या आ गया root under one plus one plus one, तो ये कितना आ गया तुम्हारा रूट थ्री आ गया। ठीक है, तो नौ अपने को क्या करना है, unit vector A cap, unit vector equal to क्या होता है, vector A by magnitude A, ऐसा होता है। तो वेक्टर ए क्या है तुम्हारा i plus j minus k by magnitude A कितना है हमारा रूट थ्री। तो हमारा जो आंसर आ गया ये one by root three i, इसका जो यूनिट वेक्टर आ गया one by root three i plus one by root three j और minus one by root three k. ठीक है बच्चों, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है, यूनिट वेक्टर बोला था, unit vector in direction of vector, तो उस वेक्टर को ए मान लिए, ये हमारा यूनिट वेक्टर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। देखो कहता है find the value of lambda, lambda का वैल्यू निकालो। Vector A and vector B are perpendicular to each other, दोनों परपेंडिकुलर एक, एक दूसरे पर, तो हमको लेमडा का वैल्यू निकालना है। तो सोल्यूशन जो हमारे पास गिवन है, देखो क्या गिवन है, गिवन है vector A equals to three i plus j minus two k, ये गिवन है हमारे पास। एंड बी इक्वस टू क्या है तुम्हारा, वेक्टर बी जो हमारे पास है i plus lambda j minus three k, ये गिवन है हमारे पास। ठीक है, तो ए और बी हमारे पास है। तो अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है कि ए और बी एक दूसरे पर परपेंडिकुलर है, तो vector A is perpendicular to vector B, तो इसका मतलब क्या हो गया, A dot B equals to zero vector, zero हो जाता है, वेक्टर नहीं जीरो है ना, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट है, तो ए डॉट बी जीरो, इसका मतलब क्या हो गया three i plus j minus two k और dot i plus lambda j minus three k, ये जो है हमारा जीरो हो गया। तो चलो डॉट प्रोडक्ट मल्टीप्लाई कर दो, तीन गुना एक तीन आ रहा है, एक गुना लेमडा, लेमडा आ गया, माइनस दो गुना माइनस तीन तो माइनस छः आ गया है ना, माइनस दो गुना माइनस तीन, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा ना यहाँ पर, माइनस दो गुना माइनस तीन तो माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस दो गुना माइनस तीन प्लस छः इक्वल टू क्या आया जीरो। तो यहाँ से देखो Lambda plus nine equals to zero, सही है। तो यहाँ से लेमडा का वैल्यू कितना आ गया, माइनस नाइन, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा लेमडा का वैल्यू आ गया, क्योंकि ए डॉट बी जो होता है वो जीरो होता है, तो हम लोग डॉट प्रोडक्ट निकाल दिए। डॉट प्रोडक्ट में क्या करते हैं हम लोग, आई वाले को आई वाले के साथ मल्टीप्लाई कर देते हैं, जे वाले को जे वाले के साथ और के वाले को के वाले के साथ कर देते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये हमारा लेमडा का वैल्यू आ गया। तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है, a line makes equal angle with X Y and Z axis, find its direction cosine. कहता है कोई एक रेखा एक्स वाई और जेड एक्सिस के साथ समान कोण बनाती है, तो इसका दिक कोसाइन ज्ञात कीजिए। तो देखो बहुत आसान है ये, ठीक है। आ, आ, बोल रहा है एक्स वाई और जेड के साथ, ठीक है। तो मान लेते हैं let line makes angle makes angle alpha with, क्योंकि सबके साथ ये सेम ही बनाती है, अल्फा विथ किसके किसके साथ, alpha with X Y and Z axis, Z axis के साथ एक्स वाई और अल्फा बना लिया, ठीक है, क्योंकि सबके साथ सेम बना रहा है तो मान लें कि line makes angle alpha with X Y and Z axis, तो जेड एक्सिस, ठीक है, जेड एक्सिस के साथ अल्फा एंगल बनाया, तो then direction cosine, direction cosine क्या हो जाएगा हमारा, बोल रहा है कि डायरेक्शन कोसाइन क्या हो जाएगा, तो देन डायरेक्शन कोसाइन आर सबके साथ अल्फा बना रहा है तो cos alpha cos alpha cos alpha, सबका डायरेक्शन कोसाइन जो हो जाएगा वो आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग का, तो then direction cosines are, direction cosine क्या होता है, कॉस अल्फा, एक्स के साथ कॉस अल्फा बना, वाई के साथ भी कॉस अल्फा बना। डायरेक्शन कोसाइन को एक्चुअली क्या होता है, एल एम एन बोलते हैं, एल एम एन से डिनोट करते हैं डायरेक्शन कोसाइन, और सबके साथ इक्वल एंगल बना रहा है। तो और ये क्या हो जाएगा, L M N equal to cos alpha cos alpha और कॉस अल्फा, ऐसा आ गया, ठीक है। अब देखो हमको एक्चुअली इसका वैल्यू निकालना है, कॉस अल्फा का वैल्यू क्या होगा। तो सिंस एल स्क्वायर हम लोग को पता है कि डायरेक्शन कोसाइन में क्या होता है, सारा सम जो होता है L square M square plus N square equal to क्या होता है, वन होता है। तो दिस इंप्लाइज एल कहने का मतलब एल भी कॉस है, तो cos square alpha plus cos square alpha plus cos square alpha equal to one हो गया, ठीक है। तो three cos square alpha equal to क्या आ गया, वन आ गया। तो cos square alpha equal to क्या आ गया, वन बाई थ्री आ गया। तो यहाँ से क्या आ गया तुम्हारा, cos alpha equal to one by root three आ गया, ठीक है बच्चों।
तो एक्चुअली ये डायरेक्शन कोसाइन बोला है तो ये प्लस माइनस दोनों हो जाएगा, plus minus one by root three, है ना। तो ये डायरेक्शन कोसाइन, तो कॉस अल्फा इतना आ गया, तो इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो एल एम एन तीनों तो बराबर ही है, तो इसका मतलब this implies L equals to M equals to N equals to क्या आ रहा है तुम्हारा plus minus one by root three, ठीक है। तो डायरेक्शन कोसाइंस आर, तो डायरेक्शन कोसाइंस आर क्या आ जाएगा, plus minus one by root three, plus minus one by root three और plus minus one by root three. अच्छा ये कब होगा, जब तीनों के साथ सेम एंगल, मतलब सेम एंगल बनेगा, है ना। जैसे ऊपर में बोला कि लाइन जो है ना बराबर एंगल बना रहा है सबके साथ, तब उसका डायरेक्शन कोसाइन ये हो जाएगा, ठीक है बच्चों। दो सेट हो जाएगा, एक प्लस वाला one by root three, one by root three, one by root three और दूसरा minus one by root three, minus one by root three, minus one by root three, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है write the direction cosine of X Y और जेड एक्सिस, ठीक है। तो direction cosine of X Y और जेड एक्सिस का लिखना है, तो बहुत सिंपल बात है। एक्स एक्सिस जो है, एक्स एक्सिस जो बनाता है, देखो तो डायरेक्शन कोसाइन डीसीएस लिखते हैं, solution direction cosines of X axis, X axis are क्या क्या होगा, अपने साथ क्या बनाएगा, एक्स एक्स के साथ कितना जीरो का एंगल बनाएगा, तो वो हो जाएगा cos zero degree. X axis Y axis के साथ कितना एंगल बनाएगा, 90 का, तो कॉस 90 डिग्री। और एक्स एक्सिस जेड एक्सिस के साथ भी क्या बनाएगा, कॉस 90 डिग्री। तो ये क्या आ गया तुम्हारा cos zero one, cos 90 zero और कॉस 90 जीरो, तो वन जीरो जीरो बन गया। ये एक्स एक्सिस का डायरेक्शन कोसाइन हो गया। और direction cosines of Y axis, Y axis का direction cosines are, Y axis X axis के साथ कितना बनाएगा 90 degree, Y axis Y axis के साथ कितना बनाएगा जीरो डिग्री, और वाई एक्सिस जेड एक्सिस के साथ कितना बनाएगा 90 डिग्री। तो इसका मतलब कॉस 90 हो गया जीरो, कॉस जीरो हो गया वन और कॉस 90 हो गया जीरो, ये हो गया तुम्हारा। और उसी तरह डायरेक्शन कोसाइंस क्या हो जाएगा ऑफ जेड एक्सिस, तो जेड एक्सिस का डायरेक्शन कोसाइंस क्या होगा, जेड एक्सिस एक्स एक्सिस के साथ क्या बनाएगा एंगल कॉस 90 डिग्री, है ना। जेड एक्सिस वाई एक्सिस के साथ भी क्या बनाएगा 90 डिग्री, और जेड एक्सिस जेड एक्सिस के साथ क्या बनाएगा जीरो डिग्री। तो यहाँ से हो गया तुम्हारा जीरो जीरो और वन, ये हमारा आंसर हो गया सबका, है ना। एक्स वाई और जेड तीनों एक्सिस का डायरेक्शन कोसाइन ये हो गया, ठीक है बच्चों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखो क्या दिया हुआ है तुम्हारे पास, सॉल्यूशन तुम्हारे पास क्या दिया हुआ है, गिवन दिया हुआ है टू पी ए। अच्छा टू पी ए किसके बराबर है, फाइव बाई थर्टीन के बराबर है, ठीक है। और पी बी किसके बराबर है, पी बी भी जो है वो फाइव बाई थर्टीन के बराबर है, है ना। और पी ए बाई बी किसके बराबर है, टू बाई फाइव के बराबर है, ठीक है। ये P A by B two by five के बराबर है। तो यहाँ से पी ए तो निकल गया हमारा, और निकालने के लिए अपने को क्या बोल रहा है, पी ए इंटरसेक्शन बी निकालने के लिए बोल रहा है, और ये सब यहाँ पर दिया हुआ है, है ना। तो अभी यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, तो दिस इम्प्लाइज, तो ये टू पी ए था, तो दिस इम्प्लाइज पी ए जो होगा हमारा वो हो जाएगा फाइव बाई टू, नीचे ले लो ट्वेंटी सिक्स आ गया। पी बी तो हमारा ठीक ही है, पी बी तो हमारा वही रह जाएगा, फाइव बाई थर्टीन ही रह गया, और पी ए बाई बी जो है, और ये क्या हो गया तुम्हारा दो बाई पाँच ही रह गया, ठीक है, टू बाई फाइव ही रह गया। तो ये हम लोगों ने P A by B, P B, P B five by thirteen और पी ए निकालनी है, तो पी ए क्या निकला फाइव बाई ट्वेंटी सिक्स। अब देखो since P A by B, P A by B क्या होता है हमारा, P A intersection B by P B, P A intersection B by P B ऐसा होता है। तो P B, P A by B हमारा दो बाई पाँच है इक्वल्स टू, क्योंकि पी ए बाई बी है तो अपने को तो पी ए इंटरसेक्शन बी देखो निकालना ही है, तो इसको रख लेते हैं यहाँ पर P A intersection B, P A intersection B, और नीचे पी बी की वैल्यू देखो क्या है फाइव बाई थर्टीन है, क्या है तुम्हारा फाइव बाई थर्टीन है, है ना। तो यहाँ से हम लोग अब आराम से पी बी निकाल सकते हैं, ये फाइव बाई थर्टीन है, फाइव बाई थर्टीन है, पी बी निकाल सकते हैं। तो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा two by five into five by thirteen equals to P A intersection B आ गया, तो पी ए इंटरसेक्शन बी आ गया। तो अब यहाँ से क्या ये फाइव फाइव कैंसिल हो गया तुम्हारा, तो दिस इम्प्लाइज तो P A intersection B equals to two by thirteen, ये कितना आंसर आ गया हमारा two by thirteen, P A intersection B का वैल्यू हमारा टू बाई थर्टीन आ गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया बात। तो ये आ गया तुम्हारा, तो हमको तो यहाँ पर इतना ही बनाने के लिए दिया है, तो ये हमारा आंसर आ गया। तो इसमें हमारा पी ए का वैल्यू कहीं यूज नहीं हुआ, ठीक है, सिर्फ पी बी का वैल्यू हमारा यूज हुआ, इसी से हमारा बन गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। देखो ये हमारा जो है शॉर्ट क्वेश्चन है, तीन तीन मार्क्स का ये है, और पांच क्वेश्चन हमको इसमें से बनाना है कोई, लेकिन हम लोग सारा ही बनाएंगे, ठीक है। अभी आप लोग एग्जाम में बस पांच ही बनाना, उससे ज्यादा मत बनाना, ठीक है। तो देखो आई इक्वल टू क्या है हमारे पास, डी एक्स, और नीचे क्या है कॉस एक्स माइनस ए और कॉस एक्स माइनस बी, ये है, ठीक है बच्चों, ये है तुम्हारा। तो देखो नीचे cos x minus A cos x minus B, जब भी इस तरह का चीज दिखे तो हम लोग क्या करते हैं, नीचे में जो एंगल है ना इसका डिफरेंस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करते हैं। तो ऊपर हम लोग लिखते हैं sine x minus B minus x minus a ऐसे कर लिए, और नीचे तो जो है वही रहने देते हैं, कॉस एक्स माइनस ए और into cos x minus b. अच्छा, इससे फ़ायदा क्या हुआ, देखो ऊपर मल्टीप्लाई किया तो ये एक्स एक्स तो कट जाएगा, ऊपर में minus minus plus a minus b, तो यहाँ पर नीचे ले लेते हैं साइन ए माइनस बी, तो यहाँ पे देखो यहाँ भी साइन ए माइनस बी और ऊपर में भी साइन ए माइनस बी कट जाएगा, तो वापस में जो था ऊपर में जो था वही आ जाएगा वापस से। लेकिन इसका फ़ायदा क्या हुआ हमको, अब देखो इससे हम लोग अब आराम से सॉल्व कर पाते हैं। जब भी नीचे दोनों कॉस हो जाए या दो तो साइन हो जाए तो इसका डिफरेंस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे तो डायरेक्ट लिख देंगे डिफरेंस और ऊपर में ऐसा सजा के लिखेंगे कि ये दोनों, ये एंगल और ये एंगल दोनों आ जाए, ठीक है। इस तरह से करेंगे हम लोग। साइन वाला भी आता है क्वेश्चन इसमें से, sine x minus a into sine x minus b, ऐसा भी आ सकता था आप लोगों को, तो आपको ऐसे ही करना है, उसमें भी साइन के साथ ही करना था, ठीक है। तो वन बाय साइन ये हमारा ए माइनस बी और ये रहा integration sine alpha minus beta, sine alpha तो sine x minus b, sine alpha cos beta x minus a minus cos alpha x minus b और sine beta x minus a by cos x minus a cos x minus b और साथ में ये क्या है तुम्हारा dx है, साथ में ये क्या है तुम्हारा dx है। अब दोनों के नीचे ले लो तो i equals to one by sine x minus a minus b, यहाँ पर साइन ए माइनस बी है, इंटीग्रेशन दोनों के नीचे लेना है यहाँ पर sine x minus b into cos x minus a by cos x minus a cos x minus b minus cos x minus b और sine x minus a by cos x minus a cos x minus b और ये साथ में क्या है हमारा dx। तो जो जो कट सकता है उसको कटा लेते हैं हम लोग। क्या क्या कट जाएगा यहाँ पर देखो, cos x minus a, cos x minus a, यहाँ पर cos x minus a cut गया, यहाँ पर cos x minus b और cos x minus b cut गया, ठीक है। तो अब क्या बचा है हमारे पास देख लो, अब जो हमारे पास बचा है यहाँ i equal to इधर तो ठीक है one by sine a minus b चल रहा है हमारा, और integration sine x minus b by cos x minus b, sine by cos कितना हो गया tan x minus b minus sine x minus a by cos x minus a, तो टेन एक्स माइनस ए और डी एक्स, ठीक है। तो अब ये इंटीग्रेबल फॉर्म में आ गया, अब हम इसको आराम से इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो i equals to one by sine x minus a minus b, यहाँ पर हमारा क्या ए माइनस बी, और इंटीग्रेशन करेंगे tan x x minus b का तो क्या हो गया log sec x minus b और minus log sec x minus a, x minus a, ठीक है बच्चों, और प्लस सी, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, I equals to one by sine a minus b और लॉग, ये log m minus log n का फॉर्मूला लगा लेते हैं, log m minus log n तो log m by n, तो क्या आ जाएगा तुम्हारा, ऊपर हो जाएगा sec x minus b by sec x minus a और प्लस सी। और अगर हम सेक से ये भी आंसर हमारा हो गया, यहाँ भी हम लोग छोड़ सकते हैं, और सेक से अगर कॉस बदलना चाहे तो ये कॉस करेंगे तो ये सेक ऊपर जाके कॉस बन जाएगा एक्स माइनस और ये सेक नीचे आके बन जाएगा कॉस एक्स माइनस बी। तो यहाँ से आई इक्वल टू कितना आ गया, one by sine a minus b और लॉग यहाँ पर ऊपर ले लेते हैं इसको cos x minus a by cos x minus b और प्लस सी, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। ये भी देखो इंटीग्रेशन है हमारा, तो सॉल्यूशन I equal to देखो क्या है हमारे पास, e to the power x और x minus three by x minus one का होल क्यूब और साथ में क्या है डी एक्स, है ना। तो इसको दो हिस्सों में तोड़ लेते हैं, तो I equal to देखो e to the power x तो यहाँ रखते हैं और करते हैं x माइनस वन और माइनस टू और बाई x माइनस वन का होल क्यूब और डी एक्स। तो अब दोनों के नीचे यहाँ पे x माइनस थ्री को इस तरह से दो अलग x माइनस वन और माइनस टू कर दिए, तो देखो क्या आ रहा है यहाँ पर i equals to e to the power x तो यहाँ रह गया और x माइनस वन के नीचे ले लिए x माइनस वन का होल स्क्वायर, अब माइनस टू के नीचे ले लिए x माइनस वन का होल क्यूब और ये हो गया हमारा डी एक्स। तो देखो यहाँ से जो कटने वाला चीज़ है वो क्या हो रहा है, ये यहाँ पर होल क्यूब था ना, ये ये होल क्यूब था, ये होल क्यूब था, और जब हम इसको कटाएंगे तो क्या आ जाएगा, ये ऊपर से तो ये हमारा कट जाएगा और ये कट के नीचे यहाँ पे टू बच जाएगा। एक पावर तो कट गया क्योंकि नीचे x माइनस वन का क्यूब है, ऊपर x माइनस वन है, तो ये कट गया हमारा। ठीक है, तो अब जो हमारे पास नया आ रहा है वो क्या आ रहा है तुम्हारा, देखो ध्यान से, i equals to integration e to the power x और यहाँ क्या है तुम्हारा वन बाई एक्स माइनस वन का स्क्वायर और minus two by x minus one का cube d x है ना। अब हम क्या करते हैं, इस वाले चीज को, ये वाला जो चीज हमारा, ये वाला जो चीज हमारा, इसको एफ एक्स मान लेते हैं, तो ये वाला अपने आप एफ डैश एक्स आ जाएगा। तो मान लेते हैं लेट एफ एक्स जो है वह है one by x minus one का स्क्वायर, तो एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा तुम्हारे पास, वन बाई एक्स एक्स का पावर एन का डिफ्रेंसिएशन होता है माइनस एन, याद रखना डी बाई डी एक्स, इस फॉर्मूला को याद रखना, d by d x one by x का पावर एन का होता है माइनस एन बाई एक्स का पावर एन प्लस वन, ठीक है, ये होता है। तो उसी तरह यहाँ पर हो जाएगा माइनस एन मतलब माइनस टू, और एक्स की जगह तो पूरा एक्स माइनस वन है, इसका पावर एन प्लस वन, तो टू प्लस वन क्या आएगा थ्री। तो इस तरह से देखो ये पूरा का पूरा ये वाला चीज़ यहाँ पर माइनस के साथ आ गया। अगर इसको प्लस कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर और अच्छा से ये प्लस कर लो, यहाँ पर माइनस दे दो, तो देखो हमारा एफ डैश एक्स आ गया, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया हमारा, देयरफॉर आई जो है वो आ गया e to the power x, और इधर आ गया एफ एक्स और प्लस और minus two by x minus one का होल क्यूब आ गया एफ डैश एक्स, ठीक है, और ये आ गया डी एक्स। तो यहाँ से आई इक्वल टू क्या आ गया तुम्हारा, e to the power x f x और प्लस सी, है ना, ये आ गया। तो this this equal to e to the power x और एफ एक्स किसको माने थे हम लोग, one by x minus one का होल स्क्वायर, है ना, और प्लस सी, ऐसा यही हमारा आंसर हो गया। चाहो तो e to the power x यहाँ रख सकते हो, e to the power x by x minus one का होल स्क्वायर भी कर सकते हो, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन। चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। तो देखो ये ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है, डेफिनेट इंटीग्रल का एक क्वेश्चन है। जीरो से one x e to the power x square d x, ठीक है। तो यहाँ पर पुट कर लेते हैं हम लोग क्या, x square equal to t, तो एक्स स्क्वायर अगर टी है तो टू एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा हमारा डी टी, है ना, और यहाँ से एक्स इक्वल टू कितना आ जाएगा, एक्स डी एक्स, एक्स और डी एक्स इधर रखते हैं तो ये टू यहाँ नीचे आ जाएगा तो one by two d t हो जाएगा। और दूसरा बात देखो, व्हेन लिमिट भी चेंज करना है, एक्स का वैल्यू जीरो ले लो तो टी का वैल्यू, एक्स का वैल्यू अगर जीरो यहाँ रखेंगे तो टी का वैल्यू वापस से जीरो आ जाएगा, और एक्स का वैल्यू अगर वन ले लेते हैं तो वन का स्क्वायर भी वन ही होता है तो टी का वैल्यू भी वन ही हो जाता है, तो लिमिट चेंज नहीं हुआ, जो था वही रह गया। तो देयरफॉर आई जो अब हमारा चल रहा है जीरो से वन और एक्स के जगह एक्स डी एक्स के जगह वन बाई टू, तो ये एक्स है और ये डी एक्स है, तो इसके जगह तो हम लोग one by two d t रख देते हैं, और e to the power x square, तो ई टू दी पावर क्या आ गया तुम्हारा टी आ गया, ठीक है। एक्स स्क्वायर को टी माने हम लोग तो e to the power t t आ गया। तो अब चलो यहाँ से देख लो क्या आ गया तुम्हारा, वन बाई टू तो बाहर आ गया, e to the power t का इंटीग्रेशन तो सेम ही होता है डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन, तो e to the power t का e to the power t ही रह गया, और जीरो से वन लगा दिए, ठीक है। तो one by two e to the power one minus e to the power zero, तो ये आ गया one by two e to the power one, तो e minus e to the power zero one हो गया है ना, e to the power zero जो है वन हो गया। याद रखना इसको जीरो मत कर देना, ठीक है। E to the power zero one, दुनिया में किसी भी चीज़ का पावर जीरो वन होता है, तो e minus one by two ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा आंसर हो गया। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखो ये भी डेफिनेट इंटीग्रल का है हमारा, ये भी देखने में खतरनाक लग रहा है बट है बहुत आसान सा सम। सॉल्यूशन I equal to देखो क्या है हमारे पास, जीरो से पाई बाई टू, जीरो से क्या है हमारा पाई बाई टू, और ऊपर है साइन एक्स का पावर दो हज़ार बाईस टू जीरो टू टू, और यहाँ है तुम्हारा साइन एक्स का पावर टू जीरो टू टू और प्लस कॉस एक्स का पावर टू जीरो टू टू ऐसा है, और ये हमारा डी एक्स है ना। इसको ले लेते हैं नंबर वन। और अब देखो हम लोगों के पास एक फॉर्मूला है, हम लोग पहले से जानते हैं प्रॉपर्टी क्या, कि जीरो से a f x d x क्या होता है, जीरो से a f a minus x d x, ये प्रॉपर्टी है डेफिनेट इंटीग्रल का। तो इसी प्रॉपर्टी पर इसको लगाते हैं, तो this implies I equals to क्या आ जाएगा, जीरो से पाई बाई टू, और यहाँ आ जाएगा साइन एक्स के जगह pi by two minus x हो जाएगा, और इस पूरे पर पावर हो जाएगा टू जीरो टू टू, और नीचे में भी क्या आ जाएगा उसी तरह sine pi by two minus x हो जाएगा और पूरे पर पावर हो जाएगा टू जीरो टू टू, और प्लस कॉस एक्स के जगह pi by two minus x और इस पूरे पर पावर हो जाएगा टू जीरो टू टू, और ये रहा डी एक्स। तो अब देखो यहाँ से क्या आ रहा है तुम्हारा, तो this implies I equals to zero से pi by two sine pi by two minus theta cos theta, तो कॉस एक्स आ गया और कॉस एक्स का हो गया zero two zero double two, ठीक है, और sine pi by two minus x ये आ गया कॉस एक्स, तो कॉस एक्स का पावर आ गया तुम्हारा टू जीरो टू टू, और cos pi by two minus x के क्या हो गया तुम्हारा साइन एक्स, और इसका पावर भी आ गया two zero double two d x, ठीक है। इसको ले लेते हैं नंबर टू, ठीक है। अब देखो इक्वेशन वन और टू को जोड़ देते हैं, तो now equation one plus equation two we get, ठीक है, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को जोड़ते हैं तो क्या आ जाएगा तुम्हारा I plus I, I plus I equals to zero से पाई बाई टू है ना, नीचे का सेम है कॉस एक्स का पावर टू जीरो टू टू और साइन एक्स का पावर टू जीरो टू टू, ठीक है। दोनों का बेस सेम है तो ऊपर वाला भी जुड़ ही जाएगा, तो ऊपर में भी देखो क्या है, ऊपर में नीचे का बेस सेम है दोनों का, तो एलसीएम सेम हो गया तो ऊपर वाला जोड़ दो, तो साइन एक्स का पावर टू जीरो टू टू हो जाएगा, तो साइन एक्स का पावर हो गया टू जीरो टू टू, और यहाँ भी ये भी जुड़ जाएगा, कॉस एक्स का पावर हो गया two zero two two, ठीक है। तो क्योंकि दोनों का बेस सेम था, नीचे देखो cos x का power two zero two two plus sin x का power two zero two two, यहाँ भी वही है, sin x का power two zero two two cos x का पावर टू जीरो टू टू, तो बेस सेम है तो ऊपर वाला जो है वो भी जुड़ जाएगा और साथ में ये हो गया dx। तो अब देखो ऊपर नीचे तो सेम ही आ रहा है, तो ये वाला चीज और ये वाला चीज तो कैंसिल होकर हमारा वन हो गया। तो अब जो हमारे पास आ रहा है तो this implies two i equals to zero से pi by two, two i equals to zero से पाई बाई टू और ये रहा d x, two i equals to zero से पाई बाई टू और ये क्या रहा हमारा डी एक्स रहा। तो यहाँ से क्या रहा है हमारा two i equals to d x का कितना आ गया एक्स और जीरो से पाई बाई टू आ गया, ठीक है, एक्स और जीरो से पाई बाई टू आ गया। तो टू आई इक्वल्स टू कितना आ रहा है तुम्हारा ये pi by two minus zero है ना, यहाँ पर। तो this implies two i equals to कितना आ रहा है हमारा पाई बाई टू और this implies i equals to pi by four हो गया हमारा, आई कितना हो गया हमारा पाई बाई फोर हो गया, ये हमारा आंसर। आई इक्वल्स टू कितना हो गया पाई बाई फोर, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, सो दैट द पॉइंट, जो हमारे पास पॉइंट है ए दिया हुआ है, बी दिया हुआ है और सी दिया हुआ है, ठीक है। आ, ये कहता है vertices of right angle triangle, ये क्या है तुम्हारा राइट एंगल ट्रायंगल का वर्टिसेस है, ठीक है। तो सबका देखो सॉल्यूशन गिवन दिया हुआ है क्या तुम्हारे पास, पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है, ए ये पॉइंट मतलब ये पॉइंट का पोजीशन वेक्टर है, position vector of A, A का जो पोजीशन वेक्टर है two i minus j plus k है। पोजीशन वेक्टर ऑफ बी जो दिया हुआ है हमारे पास वो है i minus three j minus five k है, और पोजीशन वेक्टर ऑफ जो सी दिया हुआ है हमारे पास वो है हमारा three i minus four j minus four k, ठीक है। ये आ गया तुम्हारा। तो हमको क्या करना है, इसका राइट एंगल ट्रायंगल है प्रूफ करना है। तो हम ए बी निकाल लेते हैं पहले, तो ए बी ये तुम्हारा फोर के है, तो ए बी, तो ए बी वेक्टर क्या आ गया हमारा, position vector of B minus position vector of A, तो दोनों को माइनस करेंगे तो बी वाला क्या है तुम्हारा i minus three j minus five k और माइनस ए का position vector two i minus j plus k, तो ये कितना हो गया i minus two i minus i आ गया, minus three j minus minus plus j तो माइनस टू के आ गया, और माइनस फाइव के माइनस के तो माइनस सिक्स के आ गया। तो ये तुम्हारा ए बी वेक्टर हो गया, ठीक है बच्चों। तो this implies magnitude A B निकाल लेते हैं, तो ए बी का मैग्नीट्यूड क्या आ जाएगा, रूट अंडर माइनस वन का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर और साथ में माइनस सिक्स का स्क्वायर, तो कितना आ रहा है one plus four plus thirty six, ये रूट फोर्टी वन आ गया। ये रूट कितना आ गया, फोर्टी वन आ गया। ये ए बी मिला। चलो बी सी वेक्टर निकालते हैं हम लोग। तो बी सी वेक्टर, तो बी सी वेक्टर क्या हो जाएगा, position vector of C minus position vector of B. तो सी में बी को घटाना है, बी सी। तो सी क्या है तुम्हारा, three I minus four J minus four K, ठीक है, और माइनस बी वेक्टर क्या है तुम्हारे पास, देखो I minus three J minus five K, minus three J minus five K, ऐसा हो गया। तो घटा लो, तीन में एक गया, कितना बच रहा है, दो आई माइनस चार जे माइनस माइनस प्लस तीन जे, तो माइनस जे आ गया, माइनस चार के अब प्लस पाँच के, तो प्लस के आ गया, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है, तो this implies B C vector का मैग्नीट्यूड, तो ये आ रहा है रूट अंडर दो का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर और वन का स्क्वायर, तो कितना आया, दो दूनी चार, एक पाँच एक छः, तो ये आ गया रूट सिक्स, रूट सिक्स, ठीक है बच्चों, ये आ गया। अच्छा, आ, अब आते हैं एसी वेक्टर या सी ए वेक्टर, कुछ भी कर सकते हैं हम लोग। एसी वेक्टर, तो एसी वेक्टर तो क्या आ जाएगा, position vector of C minus position vector of A. तो सी का पोजीशन वेक्टर क्या है हमारे पास, three I minus four J minus four K, ठीक है, ये आ रहा है, और माइनस ए का पोजीशन वेक्टर क्या है हमारे पास, ए का पोजीशन वेक्टर है two I minus J, two I minus J और प्लस के, ये था हमारा पोजीशन वेक्टर ए का। अब माइनस कर लेते हैं इसको, तो तीन में दो गया आई, माइनस चार minus minus plus J, minus चार जे प्लस जे, तो माइनस तीन जे आ गया, और माइनस चार के माइनस के तो माइनस पाँच के आ गया, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया, मैग्नीट्यूड ए सी, तो this implies magnitude A C, तो रूट अंडर वन का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस माइनस फाइव का स्क्वायर, तो रूट अंडर वन का स्क्वायर वन, थ्री का स्क्वायर नाइन, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, है ना। तो यहाँ से क्या आ गया, twenty five one twenty six, twenty six और नाइन, रूट थर्टी फाइव, ये रूट थर्टी फाइव आ गया। अब देखो नौ, नौ साहब छोटा कौन कौन सा है, मैग्नीट्यूड बी सी का स्क्वायर प्लस मैग्नीट्यूड ए सी का स्क्वायर बराबर रूट सिक्स का स्क्वायर प्लस रूट थर्टी फाइव का स्क्वायर बराबर कितना आ गया, छः प्लस पैंतीस इकतालीस आ गया, एंड मैग्नीट्यूड ए बी का स्क्वायर बराबर रूट फोर्टी वन का स्क्वायर बराबर फोर्टी वन आ गया। तो सिंस क्या दिख गया हमको कि A B B C plus B C का square plus magnitude A C का स्क्वायर बराबर मैग्नीट्यूड ए बी का स्क्वायर, ऐसा आ गया। तो तो therefore A B C are vertices of vertices of right angled triangle, right angled triangle, ये राइट एंगल ट्रायंगल का वर्टिसेस हो गया। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, find the angle between following pair of lines. देखो दो लाइंस दिया हुआ है हमारे पास, एक लाइन ये है और इसके बीच का बोल रहा है, एक लाइन ये है, इसके बीच का एंगल निकालने के लिए बोल रहा है। सॉल्यूशन गिवन एल वन, पहला लाइन जो हमारे पास है two i minus five j plus k और प्लस लेमडा क्या है हमारा three i plus two j plus six k, ये पहला लाइन है। और लाइन टू देखो क्या है तुम्हारे पास, seven i minus six k plus mu, तो i plus two j plus two k है ना। तो देखो एक तो पॉइंट दिया हुआ ये और ये डायरेक्शन दिया हुआ है, तो जब हमको एंगल निकालना होता है तो डायरेक्शन का काम पड़ता है। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर, तो direction of here, direction of direction of line L one equals to मान लेते हैं line L one is B one vector ले लेते हैं, और ये बी वन वेक्टर क्या है तुम्हारा three i plus two j plus six k, ये डायरेक्शन हो गया एल वन का। And direction of direction of L two vector is, L two vector का जो डायरेक्शन दिया हुआ है वो क्या है तुम्हारा बी टू वेक्टर ले सकते हो, ये क्या है तुम्हारा i plus two j plus three k, इसके डायरेक्शन में, डायरेक्शन ये दिया हुआ है तुम्हारे पास। तो now cos theta equals to क्या होता है B one dot B two by magnitude B one by magnitude B two, ठीक है, और इस पूरे का मैग्नीट्यूड ये हो गया तुम्हारा। तो अब यहाँ से देख लो क्या आ गया तुम्हारा, cos theta equals to B one B two three i plus two j plus six k, ठीक है, और यहाँ कर लो I plus two J plus three K है ना, और बाय मैग्नीट्यूड बी वन मतलब रूट अंडर बी वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, मैग्नीट्यूड बी टू, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, ये आ गया तुम्हारा, ठीक है। यहाँ पे एल टू में टू है ना, ये टू के है, यहाँ भी टू हो जाएगा, ये टू हो जाएगा और यहाँ भी टू हो जाएगा, टू के। चेक कर लेते हैं एक बार हम लोग। हाँ, three I plus two J plus six K, I plus two J plus two K, सही है। Three I two J six K, I plus two J plus two K, सही है। तो यहाँ पर आ गया हमारा थ्री का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, सिक्स का, वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से देखो कॉस थीटा क्या आ गया हमारा। अब देखो थ्री वन जा थ्री प्लस टू टू जा फोर और प्लस सिक्स टू जा ट्वेल्व, ऊपर तो ये आ गया तुम्हारा, और नीचे क्या है तुम्हारा रूट अंडर नौ प्लस चार प्लस छत्तीस, और यहाँ है क्या तुम्हारा एक प्लस चार प्लस चार, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारा कॉस थीटा जो है बारह चार सोलह, सोलह तीन उन्नीस, ये उन्नीस है, और नीचे छत्तीस चार चालीस उनचास, ये फोर्टी नाइन है और ये नाइन है। तो देखो यहाँ से कॉस थीटा कितना आ रहा है, ऊपर तो उन्नीस आ गया और नीचे सात और तीन, ठीक है, तो ये आ गया। और यहाँ से अगर थीटा की बात कर लो तो थीटा की बात क्या आ जाएगा, कॉस इनवर्स उन्नीस बाई इक्कीस है ना, नाइनटीन बाई ट्वेंटी वन, तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है बच्चों, ये हमारा आंसर हो गया। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है find if E and F are event such that PE दिया हुआ है हमारे पास, पी एफ दिया हुआ है हमारे पास, पीई इंटरसेक्शन एफ दिया हुआ है, तब अपने को निकालना है। तो सोल्यूशन देखो क्या है तुम्हारे पास गिवन, क्या गिवन है हमारे पास कि पीई जो हमारा है वो क्या है, पीई जो हमारा है वो 0.6 है, पीएफ जो हमारा है वो 0.3 है, एंड पीई इंटरसेक्शन एफ जो हमारा है वो 0.2 है, है ना। तो PE 0.6, PF 0.3, PE intersection F equals to two. तो पहला, पहला बनाना है अपने को। तो पहला क्या है हमारा पीई यूनियन एफ। तो ई यूनियन एफ का फॉर्मूला क्या होता है, पीई एकदम सेट के तरह चलता है, PF minus PE intersection F हो गया। तो यहाँ से पीई क्या है तुम्हारा 0.6 पी आ गया zero point six, P F क्या है तुम्हारा जीरो पॉइंट थ्री और पी ई इंटरसेक्शन एफ क्या है तुम्हारा जीरो पॉइंट टू है, ठीक है। तो छः तीन क्या हो गया zero point nine minus zero point two, तो जीरो पॉइंट सेवन आ गया, है ना। Zero point nine minus zero point two क्या आया जीरो पॉइंट सेवन, तो ये हमारा पहला आंसर आ गया। चलो दूसरा क्या बोल रहा है, दूसरा बोल रहा है अपने को निकालने के लिए P E by F. P E by F क्या होता है, P E intersection F by P F. तो पी ई इंटरसेक्शन एफ देखो तो क्या है हमारे पास जीरो पॉइंट टू और पी एफ देखो तो क्या है तुम्हारे पास जीरो पॉइंट थ्री, ठीक है। तो यहाँ से ये डेसिमल ये डेसिमल खत्म, तो टू बाई थ्री आंसर आ गया, है ना। और फिर तीसरा क्या है पी एफ बाई ई, तीसरा क्या है पी एफ बाई ई, तो पी एफ बाई ई पी क्या हो जाएगा P E intersection F by नीचे पी ई। तो पी ई इंटरसेक्शन एफ तो देखो यहाँ से जीरो पॉइंट टू है, ये जीरो पॉइंट टू और पी ई कितना है हमारे पास जीरो पॉइंट सिक्स है, तो जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। ये पॉइंट यहाँ से ये खत्म हो गया, तो टू बाई थ्री, टू थ्री जा सिक्स, तो वन बाई थ्री ये हमारा आंसर है, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, ठीक है। चलो चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर। देखो पंद्रह नंबर जो हमारा क्वेश्चन है वो इंटीग्रेट करना है three x plus five by x square minus x cube minus x square minus x plus one d x. अच्छा ये जो है ना लॉन्ग क्वेश्चन है और अपने को इस लॉन्ग क्वेश्चन में सेक्शन सी में तीन क्वेश्चन बनाना है, ठीक है बच्चों। हमारे पास तीन ही क्वेश्चन बनाना है और सारा पाँच पाँच मार्क्स का है। वैसे हम तो भी सारा बना रहे हैं बट आप लोग एग्जाम में तीन ही बनाना। तो सॉल्यूशन देखो क्या है हमारे पास, I equals to I equals to हमारे पास three x plus five by नीचे हमारे पास x cube minus x square minus x plus one, ठीक है। तो ये हमारा और ये डी एक्स रहा। तो चलो नीचे वाले को this implies I equals to जो है थ्री एक्स प्लस फाइव और नीचे जो चल रहा है एक्स स्क्वायर बाहर निकालो तो क्या बच रहा है x minus one, minus one बाहर निकालो तो क्या बच रहा है एक्स माइनस वन, और ये हो गया हमारा डी एक्स। तो देखो यहाँ से जो हमारा इंटीग्रेशन करने के लिए फंक्शन अब हमारे पास जो आ रहा है वो ऊपर है हमारा थ्री एक्स प्लस फाइव और नीचे है हमारा एक्स माइनस वन और x minus x square minus one, x square minus one. तो चलो इसको तो और थोड़ा सा कर सकते हैं हम लोग। तो I equals to ये हो गया हमारा three x plus five by x minus one और ये क्या है तुम्हारा एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो x plus one into x minus one d x, ये हो गया। ठीक है, तो इसको देखो कैसे लिखते हैं हम लोग, आई इक्वल टू देखो एक ही चीज़ दो बार आ गया ना, थ्री एक्स प्लस फाइव और नीचे में देखो यहाँ पर आ गया एक्स प्लस वन और x plus x minus one का होल स्क्वायर डी एक्स। तो इस तरह का जो फंक्शन होता है हमारा, जिसमें कि हमारा ऊपर लीनियर है और नीचे देखो क्यूबिक है, है ना, और एक तो तुम्हारा फैक्टर अलग है और दूसरे पर स्क्वायर है, तो इसको हम लोग क्या मानते हैं, ऐसे लेट पार्शियल फ्रैक्शन है, तोड़ना है इसको अपने को, three x plus five by x plus one into x minus one का whole square equal to a by x plus one plus b by x minus one plus c by x minus one का होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ से देखो क्या आ रहा है तुम्हारे पास, तो x plus one into x minus one का होल स्क्वायर, एलसीएम ले लिए, तो यहाँ से x प्लस वन से x प्लस वन कट गया, तो क्या बचा यहाँ पर a into x minus one का होल स्क्वायर, x माइनस वन यहाँ कट गया, b into x plus one into x minus one और plus c x minus one cut गया तो सी एक्स प्लस वन आ गया। ठीक है बच्चों, ये रहा हमारा, है ना। तो अभी देखो यहाँ से क्या आ रहा है हमारा, ये वाला चीज़ और ये वाला चीज़ हमारा कैंसिल आउट हो गया। तो अब जो हमारे पास बच रहा है वो क्या बच रहा है, वो बच रहा है थ्री एक्स प्लस फाइव और यहाँ क्या है तुम्हारा ए एक्स माइनस वन का whole square plus b x plus one into x minus one और plus c x plus one ऐसा आ गया। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर क्या कर लेते हैं, पुट कर लेते हैं x की वैल्यू जीरो पुट कर लेते हैं। ठीक है, x की वैल्यू क्या पुट कर लेते हैं एक बार, सॉरी जीरो नहीं, ऐसा पुट करो कि हमारा कुछ जीरो हो जाए, वन पुट कर लेते हैं। तो जैसे ही वन पुट करेंगे तो three into one plus five, ये वन करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, वन करेंगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, बस ये वाला चीज़ बच जाएगा। जैसे यहाँ वन रखेंगे वन माइनस वन जीरो तो पूरा जीरो, तो यहाँ आ जाएगा वन प्लस वन टू, है ना, तो ये तुम्हारा आ जाएगा सी वन प्लस वन। तो यहाँ से आ रहा है देखो यहाँ पर क्या है हमारा थ्री इंटू वन आ रहा है ना, यहाँ पर थ्री इंटू वन, तो three one two one three plus five eight, eight equals to two c, तो यहाँ से सी का वैल्यू फोर आ गया, है ना, ये टू यहाँ से कट जाएगा, फोर टू जा एट, तो सी का वैल्यू फोर आ गया। ठीक है, पुट कर लो एक्स का वैल्यू दूसरा वन तो पुट कर लिया, माइनस वन पुट करो, माइनस वन, तो माइनस वन पुट करने से क्या हो जाएगा, यहाँ पर minus one plus one zero, यहाँ पर minus one plus one zero, तो ये दोनों खत्म हो जाएगा बस यहाँ, तो यहाँ क्या हो जाएगा three into minus one plus five और a minus one minus one का स्क्वायर, और बाकी तो ये जीरो ये जीरो हो जाएगा। तो अभी बचा फाइव और माइनस थ्री टू बच गया यहाँ पर, इक्वल टू यहाँ पर दो का स्क्वायर कितना आया चार, फोर ए, तो यहाँ से ए का वैल्यू जो आ रहा है तुम्हारा, ये यहाँ से कट जाएगा टू और यहाँ आएगा वन, तो ए का value one by two. C का वैल्यू फोर आ गया, ए का वैल्यू कितना आ गया वन बाई टू। चलो अब अब कुछ रखने का नहीं है तो एक्स का वैल्यू जीरो रख लो इस बार। अब put x equal to zero, तो जीरो रखेंगे तो ये जीरो, यहाँ खाली फाइव बचा, जीरो रखेंगे यहाँ माइनस वन का स्क्वायर वन, तो ए आ गया। अब प्लस यहाँ जीरो रखेंगे तो वन, यहाँ जीरो रखेंगे तो minus one, minus one into plus one, minus minus b आ गया तुम्हारा, ये माइनस बी आ गया, प्लस यहाँ पर जीरो रखेंगे तो सिर्फ सी आ गया। अब सबका वैल्यू डाल दो, फाइव इक्वल टू ए का वैल्यू जो हमारा है, ए का वैल्यू जो हमारा है वो वन बाई टू है, और माइनस बी का वैल्यू तो नहीं पता, निकालना ही है, और सी का वैल्यू फोर है, सी का वैल्यू कितना है फोर है। तो यहाँ से क्या आ गया बी फाइव माइनस फोर और one by two, four plus one by two क्या आ गया nine by two, nine by two equal to minus b आ रहा है। और इस तरह से देखो तो कितना आ रहा है तुम्हारा यहाँ पर two, ten minus nine equal to minus b, तो यहाँ पर तो आ गया one by two, one by two equal to minus b, तो बी की जो वैल्यू आ रही है माइनस वन बाई टू आ गया, बी का वैल्यू कितना आ गया माइनस वन बाई टू आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखो तो देयरफॉर अब जो हमारे पास जो चीज़ें हैं क्या, three x plus five, three x plus five by x plus one into x minus one का स्क्वायर, इसको क्या था ए, ए कहने का मतलब one by two by x plus one plus b, b क्या है तुम्हारा minus one by two by x minus one और प्लस सी, सी क्या है हमारा four, four by x minus one का स्क्वायर। तो ये हम लोगों ने तोड़ लिया, ठीक है। तो अब तो दिस इम्प्लाइज आई कर लो अब, तो आई इक्वल टू क्या हो जाएगा, this implies I equal to, अब इसके जगह यहाँ पर आ जाएगा one by two x plus one minus one by two x minus one और plus four x minus one का होल स्क्वायर और इसका डी एक्स ले लो, ठीक है। तो this equal to one by two log x plus one minus one by two log x minus one plus four और one by x minus one का whole square minus one by x minus one और प्लस कांस्टेंट। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो देखो यहाँ से वन बाई टू तो दोनों में कॉमन है, निकाल लेते हैं, और लॉग एम माइनस एन बच जाएगा, तो इसको लॉग, क्योंकि देखो कॉमन निकल गया तो यहाँ बचा log x plus one minus log x minus one, तो वह हो जाएगा x plus one by x minus one और minus four by x minus one plus c. तो ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं।
सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन हमारा इवेल्यूट, मान ज्ञात करें, ये इंटीग्रेशन है और ये भी हमारा लॉन्ग क्वेश्चन है हमारा, पाँच मार्क्स का है तो थोड़ा सा लेंदी बनेगा। तो देखो I इक्वल टू हमारे पास क्या इंटीग्रेट करना है अपने को, x प्लस टू बाई नीचे हमारा root under x square plus two x plus three d x, ये ठीक है बच्चों। तो अभी यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर देखो नीचे क्वाड्रेटिक है रूट के अंदर, तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, लेट मान लेते हैं क्या कि ये जो हमारा x प्लस टू है ये क्या होना चाहिए, a into d by d x, ठीक है, x square plus two x plus three, x square plus two x plus three, क्योंकि इसको दो हिस्से में बांटना है तो एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक तो डायरेक्ट आ जाएगा और दूसरा हिस्सा यहाँ से क्या आ जाएगा, b आ जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ से क्या आ गया हमारा x प्लस टू जो है a, और ये क्या आ रहा है हमारा टू एक्स प्लस टू और प्लस बी हो गया हमारा, और यहाँ से क्या आ गया x plus two equals to two a x plus two a plus b plus two a plus b, ऐसा हो गया, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ गया, तो देयरफॉर देखो यहाँ से देयरफॉर क्या आ जाएगा तुम्हारा, तो x का कोएफिशिएंट यहाँ वन है, यहाँ पर टू ए है, तो टू ए इक्वल टू आ गया वन और टू ए प्लस बी आ गया टू, है ना, कांस्टेंट क्या है टू है तुम्हारा। तो a का जो वैल्यू है हमारा वन बाई टू है और यहाँ पर देखो टू और a का value one by two plus b equal to क्या है तुम्हारा टू है, तो टू टू कैंसिल हो गया यहाँ से। तो यहाँ से देखो b का वैल्यू क्या आ रहा है टू माइनस वन, तो वन आ गया, टू माइनस वन क्या आ गया तुम्हारा वन आ गया, ठीक है। तो ये हमारा b का वैल्यू वन आ गया। तो अब देखो ध्यान से, तो तो देयरफॉर अब देखो हम x प्लस टू को क्या लिख सकते हैं, तो दैट इज अगर x प्लस टू की बात करें तो x प्लस टू जो हमारा है a, a कहने का मतलब one by two, two x plus two और b कहने का मतलब हमारा जो हो जाएगा b का वैल्यू वन, b का वैल्यू क्या आ गया हमारा वन। तो ये हमारा x प्लस टू यहाँ पर इस तरह से आ गया। तो इसका मतलब अब हमारा जो i आ जाएगा, तो देयरफॉर i जो आ जाएगा, तो ऊपर में हम लोग क्या करेंगे, x प्लस टू के बदले में वन बाई टू और टू एक्स प्लस टू और प्लस वन हो गया, और नीचे क्या है हमारा, नीचे हमारा root under x square plus two x plus three d x, ये हो गया हमारा, है ना। तो चलो देखो अब दो हिस्से में इसको ले लेते हैं, तो i इक्वल टू एक बार तो हो गया यहाँ पर ऐसे i equal to one by two, तो कांस्टेंट बाहर है बाहर तुम्हारा ये, तो two x plus two by root under x square plus two x plus three d x, एक पार्ट तो ये हो गया, और दूसरा part one by root under X square plus two x plus three d x, ये हो गया हमारा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, आ, इस वाले चीज़ को हम लोग पुट कर लेते हैं फिर से, यहाँ पर इसके नीचे पुट कर लेते हैं, पुट कर लेते हैं x square plus two x plus three equals to t इस वाले में, तो क्या आ गया तुम्हारा टू एक्स प्लस टू और पूरा हमारा हो गया डी एक्स और ये आ गया डी टी, ठीक है। तो यहाँ से तो this equals to I equals to one by two यहाँ पर है और ऊपर वाला चीज़ तुम्हारा डी टी है और नीचे वाला रूट टी है और प्लस यहाँ पर इंटीग्रेशन ऊपर वन है, नीचे देखो एक परफेक्ट स्क्वायर बनाओ इसका, x square plus two x के जगह एक्स वन और प्लस वन का स्क्वायर और इधर कितना आ गया तुम्हारा टू बच गया है ना, थ्री वन यहाँ पर और टू थ्री हो गया, तो ऊपर वाले को ऐसे लिख दी और ये आ गया डी एक्स। तो अब देखो यहाँ से क्या हो गया हमारा, ये तो I equals to one by two और इंटीग्रेशन जो हमारे पास है, इंटीग्रेशन जो हमारा होता है one by root x d x का इंटीग्रेशन होता है टू रूट एक्स है ना, अब प्लस सी, तो one by root x d x का इंटीग्रेशन होता है टू रूट एक्स है ना, वन बाई रूट एक्स, तो वन बाई रूट टी का क्या हो जाएगा टू रूट टी, तो ये आ गया तुम्हारा टू रूट टी और प्लस ये इंटीग्रेशन वन बाई यहाँ पर ले लो एक्स, यहाँ से यहाँ तक है एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर, तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर और प्लस ये क्या हो गया तुम्हारा रूट टू, टू है ना, तो इसको हम लोग रूट टू का स्क्वायर ले लेते हैं, ठीक है, और ये तो हमारा dx, ठीक है। और ये जो देखो फॉर्मूला पर आ गया हमारा one by root under x square, ये पूरा x समझ लो, ये a समझ लो, तो ये इस फॉर्मूला पर आ रहा है, ठीक है। क्या फॉर्मूला है, one by root under x square plus a square d x, इसका फॉर्मूला होता है log x plus root under x square plus a square, x square plus a square और प्लस सी, तो ये हमारा फॉर्मूला, तो इस फॉर्मूला पर हम लोग इसको बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ तो देखो तुम्हारा क्या आ गया, ये तो टू टू कैंसिल हो गया हमारा, ये टू टू कैंसिल हो गया, तो यहाँ पर बचा रूट टी और प्लस ये वन बाय रूट अंडर इस पूरे को समझो एक्स स्क्वायर और plus a square, one by root under x square plus a square, ये होता है लॉग एक्स, तो लॉग एक्स के जगह पर क्या है तुम्हारा एक्स प्लस वन है और रूट के अंदर तो यही पूरा का पूरा वही चीज़ है तुम्हारा एक्स प्लस वन का whole square plus root two का स्क्वायर है ना, और प्लस सी आ गया तुम्हारा। तो अब देखो यहाँ पर अगर इस पूरे को हम अगर सॉल्व करें, ठीक है, तो ये रूट टी, तो रूट और टी किसको माने थे हम लोग, टी माने थे x square plus two x plus three को, ये हमारा हो गया इधर, और प्लस लॉग ये हो गया तुम्हारा एक्स प्लस वन और ये प्लस है बीच में, ये प्लस है x plus one और प्लस रूट के अंदर में इसको सॉल्व करेंगे तो एक्चुअली ये किसको तोड़कर आया था, इसी वाले को तोड़कर आया था हमारा x square plus two x plus three, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये भी हो जाएगा तुम्हारा x square plus two x plus three, है ना, और प्लस सी, और यही हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 16। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। 17 नंबर क्वेश्चन देखो क्या है हमारा। वेक्टर ए दिया हुआ है हमारे पास, वेक्टर बी दिया हुआ है हमारे पास, और बाद बाकी बहुत सारा है। इसमें टोटल कितना है, पांच क्वेश्चन है, ये पांच बनाना है अपने को। ठीक है, तो देखो सॉल्यूशन क्या है तुम्हारे पास, गिवन है, गिवन है vector A equals to two i minus three j plus k, vector B equals to I minus k. ठीक है, तो पहला क्या है करना, two A vector minus B vector, तो टू और ए वेक्टर क्या है तुम्हारा, two i minus three j plus k minus B vector क्या है तुम्हारे पास, आई माइनस के, ऐसा है। तो टू से तो मल्टीप्लाई हो जाएगा पहला वाला, तो टू ए माइनस बी तो टू टू जा फोर आई हो गया, माइनस थ्री टू जा सिक्स जे हो गया, प्लस टू के हो गया, है ना, माइनस आई और माइनस माइनस प्लस के, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा फोर आई, फोर आई में एक आई घटा देंगे तो थ्री आई हो गया, माइनस सिक्स जे और उधर तो है नहीं तो माइनस सिक्स जे ही रह गया, और प्लस टू के और प्लस के तो प्लस थ्री के हो गया। तो ये हमारा आंसर हो गया पहला। अब चलो क्या बोल रहा है दूसरा, ए स्क्वायर। ए स्क्वायर कहने का मतलब क्या हो गया कि मैग्नीट्यूड ए का आ, दो बार ए वेक्टर होता है, मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर हो गया, है ना, मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर हो गया। तो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर हम लोग को कर लेना है, तो मैग्नीट्यूड ए कितना आ जाएगा, मैग्नीट्यूड आ जाएगा रूट अंडर ए है तुम्हारा ए ना, ए है two i plus three j plus minus three j plus k, तो टू का स्क्वायर आ गया और प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर आ गया और के का वन का स्क्वायर आ गया, और इस पूरे का होल स्क्वायर कर लो, तो रूट अंदर और क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, थ्री थ्री जा नाइन, वन टेन, इसका स्क्वायर, तो रूट खत्म हो जाएगा, तो नौ एक दस चार चौदह, तो हमारा चौदह, फोर्टीन आंसर हो गया इसका। ठीक है बच्चों, ये फोर्टीन आ गया। थर्ड में देखो ए डॉट बी निकालना है अपने को, तीसरे में क्या करना है, ए डॉट बी निकालना है, ए डॉट बी, तो ए क्या है हमारे पास, two i minus three j plus k और डॉट आई माइनस के। तो देखो यहाँ पर दो को आई से दो और गुना एक, उधर आई क्या है दो गुना एक माइनस तीन और गुना इधर जे का वैल्यू है जीरो, ठीक है, जे का कोफिशिएंट जीरो है, और प्लस के वन गुना माइनस वन ऐसा आ गया। तो कितना आ गया यहाँ से दो एक दो माइनस जीरो माइनस एक, तो दो माइनस एक इक्वल टू एक, ये हमारा ए डॉट बी आ गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा ए डॉट बी आ गया। चलो आगे क्या है तुम्हारा, फिर ए क्रॉस बी निकालना है। अच्छा ए क्रॉस बी निकालना है, fourth number A cross B dot हो गया, अब क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी निकालना है, तो ए हमारे पास है two i minus three j plus k और क्रॉस है हमारा आई माइनस के। ठीक है, तो क्या हो जाएगा देखो ध्यान से, I J K two minus three one one zero minus one. ठीक है, अब इसको बस एक्सपेंड कर दो। आई, अब डिटर्मिनेंट तोड़ना है, पहला रो खत्म, पहला कॉलम खत्म, माइनस थ्री गुना माइनस वन थ्री आ गया, और माइनस वन गुना जीरो जीरो आ गया, माइनस जे अपना रो खत्म कर रहा है, अपना कॉलम खत्म कर रहा है, दो गुना माइनस एक माइनस दो और माइनस एक गुना एक एक, और प्लस के आ रहा है यहाँ पर, ये अपना रो और अपना कॉलम खत्म करेगा, दो गुना जीरो जीरो आ गया, और माइनस माइनस तीन गुना एक माइनस तीन, तो माइनस माइनस प्लस तीन आ गया। तो यहाँ से कितना आ रहा है हमारा तीन आई माइनस तीन माइनस माइनस प्लस तीन जे और प्लस तीन के, तीन आई तीन जे तीन के, ये आ गया हमारा। ठीक है, ए क्रॉस बी, इसमें से चाहो तो तीन कॉमन भी निकाल सकते हो, I plus J plus K, तो ये हमारा आंसर हो गया। ठीक है बच्चों, ये हमारा आंसर हो गया। चलो अब हमारा इसमें पांचवा ले लेते हैं। पांचवा क्या कह रहा है, projection of A on B. पांचवा क्या है तुम्हारा, projection of projection of A on B equal to होता है A dot B by magnitude B. ठीक है, तो ए डॉट बी तो हम लोग निकाल चुके हैं। देखो यहाँ पर ए डॉट बी कितना है, वन है, ए डॉट बी कितना है हमारा, वन है, तो ए डॉट बी आ गया वन, और मैग्नीट्यूड बी तो root under magnitude B, B कितना है हमारे पास, बी हमारे पास है आई माइनस के, तो आई माइनस के तो आई का स्क्वायर वन का स्क्वायर वन, अब प्लस माइनस वन का स्क्वायर वन, तो one by root under one plus one, तो वन बाय रूट टू, ये रहा हमारा आंसर। ठीक है, projection of A on B, ये पाँच नंबर हो गया। तो ये था हमारा बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो देखो यहाँ पर solution, shortest distance between line, तो गिवन लाइंस, गिवन लाइंस are कौन कौन सा है, पहला जो लाइन है वो तो ये है तुम्हारा r equal to I plus two J plus two J plus three K और plus lambda I minus three J और टू के। ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया हमारा, देखो ध्यान से, यहाँ पर जो हमारा हो गया वेक्टर ये वाला, यहाँ से ये वाला वेक्टर ए और ये वाला वेक्टर बी हो गया है ना। इसका मतलब वेक्टर जो है हम लोग जो लेते हैं A one, A one vector जो ले लो, मतलब जिस पॉइंट से पास हो रहा है वो आई आ गया, तो इतना दैट इज इसका मतलब I plus two J plus three K, ये ए वन वेक्टर हो गया। और साथ में बी वन वेक्टर जो हो गया हमारा वो आ गया I minus three J plus two K, ये तुम्हारा क्या हो गया बी वन वेक्टर हो गया। ठीक है, ए वन वेक्टर और बी वन वेक्टर हो गया। एंड दूसरा लाइन जो है तुम्हारा आर इक्वल टू, देखो क्या है तुम्हारा four I plus five J plus six K, ठीक है, plus mu two I plus three J और प्लस के, ऐसा। तो दैट इज यहाँ पर अगर देखा जाए तो ए टू है, मतलब जिस पॉइंट से ये लाइन पास हो रहा है ए टू वेक्टर जो है तुम्हारा ये फोर आई है, फाइव जे, ये वाला ए टू वेक्टर हो जाएगा, फाइव जे प्लस सिक्स के, ये ए टू वेक्टर और प्लस इसका डायरेक्शन ये है, तो डायरेक्शन क्या है तुम्हारा बी टू वेक्टर बोल सकते हो उसको। तो बी टू वेक्टर जो है तुम्हारा वो है टू आई थ्री जे और प्लस के, ये बी टू वेक्टर हो गया। ठीक है, तो तो देन जो अपने को जरूरत जो जो पढ़ने वाला है वो क्या पढ़ने वाला है, A two minus A one vector, A two minus A one मतलब four I plus five J plus six K, ये ए टू आया। अब माइनस ए वन वेक्टर देखो क्या है तुम्हारा I plus two J plus three K, ठीक है, तो अभी देखो यहाँ से फोर आई माइनस आई कितना बच गया, three i, five j minus two k, तो three j, five j minus two j three j, और plus six k minus three k तो थ्री के, तो सबका आ गया A two minus A one, three i three j और थ्री के आ गया। ठीक है बच्चों, थ्री आई थ्री जे और थ्री के हो गया, है ना। तो चलो, और दूसरा अपने को क्या निकालना है, and B one cross B two निकालना है। तो B one cross B two देखो आई जे के, और बी वन है हमारे पास वन, ये यहाँ, यहाँ से बी वन हम लोग ले रहे हैं और यहाँ से बी टू, तो वन माइनस थ्री टू और टू थ्री वन, ये टू है हमारा। ठीक है, ये B one cross B two है। तो यहाँ से क्या आ गया तुम्हारा आई, ये अपना रो और अपना कॉलम खत्म कर रहा है। यहाँ से क्या आया three into one minus three into one minus three minus तीन दूनी छः, ये रहा माइनस जे, ये अपना रो और अपना कॉलम डिलीट करना, एक गुना एक एक और माइनस दो दूनी चार और प्लस के, ये रो खत्म ये कॉलम खत्म, थ्री माइनस और माइनस तीन दूनी छः, तो माइनस माइनस प्लस छः, ऐसा रहा। तो दिस इक्वल टू देखो माइनस थ्री और माइनस सिक्स माइनस नाइन, ठीक है, और minus nine i minus minus three j और प्लस नाइन के, ऐसा हो रहा है। ठीक है, और ये हमारा जो हो गया, अगर इसका ये तो B one cross B two हो गया, और हम लोग इसका मैग्नीट्यूड अगर निकालें तो magnitude B one cross B two equals to क्या हो जाएगा, रूट अंडर माइनस नाइन का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर। ठीक है, तो ये आ गया रूट अंडर हमारा यहाँ पर हो जाएगा नौ का स्क्वायर इक्यासी प्लस नौ और इक्यासी, और ये हो जाएगा हमारा रूट अंडर नौ एक दस, यहाँ पर इक्यासी, नौ एक दस एक ग्यारह के एक हाथ रहा एक, आठ आठ सोलह एक सत्रह वन, एक सौ इकहत्तर, है ना, एक सौ इकहत्तर, तो एक सौ इकहत्तर हो गया। और ये तो आ गया हमारा। और देखो यहाँ पर A two minus A one हम लोग पहले यहाँ से निकाल लिए। अब देखो डी का वैल्यू, तो सिंस, सिंस डी जो होता है हमारा, डी इक्वल टू क्या होता है, modulus B one cross B two dot A two minus A one by magnitude एक सौ इकहत्तर, ठीक है। तो ये आया A two B two, B one cross B two कितना है हमारे पास, B one cross B two है मेरा माइनस नाइन आई प्लस तीन जे प्लस नौ के, और A two minus A one देखो तो क्या है हमारा, A two minus A one है three I three J three K, तो three I plus three J और थ्री के, और बाई देखो क्या है हमारे पास, रूट अंडर एक सात एक, एक सात एक, ठीक है। तो अभी देखो ऊपर क्या आ रहा है तुम्हारा, नौ तिया माइनस सत्ताईस, ठीक है, माइनस सत्ताईस तीन तिहाई नौ और नौ तिया सत्ताईस, ऐसा आ गया। और नीचे क्या है, तुम एक सौ इकहत्तर को अगर करोगे तो उन्नीस गुना नौ, उन्नीस नमा एक सौ इकहत्तर है ना, नाइनटी नाइन जो वन हंड्रेड सेवेंटी वन, तो यहाँ पर ये ट्वेंटी सेवन, ये ट्वेंटी सेवन तो कट गया, बचा नौ, और नौ बाहर आएगा रूट से तो आ गया तीन रूट उन्नीस, तो यहाँ से ये कट के कितना आया तीन, ठीक है। और इस तरह से हमारा जो डी आएगा वो तीन बाय रूट उन्नीस हो जाएगा। ये हमारा डिस्टेंस हो गया तीन बाय रूट उन्नीस, ये हमारा इसका डिस्टेंस हो गया, ठीक है बच्चों। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। तो देखो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन क्या है हमारा, solve the following LPP graphically. LPP तुम्हारा जेड करना है, मैक्सिमाइज करना है इसको, और कॉन्स्टेंट्स ये दिया हुआ है हमारे पास, ठीक है। तो चलो सॉल्व करते हैं। सॉल्यूशन, गिवन कॉन्स्टेंट्स आर, जो कॉन्स्टेंट्स है वो है तुम्हारा x plus y less than equal to fifty, three x plus y less than equal to ninety, और x greater than equal to zero, y greater than equal to zero. इसको लेते हैं वन, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, ठीक है। और and we have to maximise, और हमको क्या करना है, मैक्सिमाइज करना है, मैक्सिमाइज करना है four x plus y, and we have to maximise maximise z equal to four x plus y, ये रहा, ठीक है। तो अब समझो यहाँ पर मान लेते हैं लेट एल वन, एल वन जो लाइन है हमारा x plus y equal to पचास है, तो यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं ऐसे x का वैल्यू और y का वैल्यू, x का वैल्यू जीरो ले लो तो y का आ जाएगा पचास, x का वैल्यू जीरो ले लो तो y का आ जाएगा पचास, y का वैल्यू जीरो ले लो तो x का वैल्यू आ जाएगा पचास, ऐसा आ गया। ठीक है, L1 हो गया तुम्हारे पास। L2 देख लो, three x plus y equals to ninety. देखो यहाँ पर L2 में x और y, x का वैल्यू जीरो ले लो y का नाइन्टी आ जाएगा, y का जीरो ले लो x का थर्टी आ जाएगा। ठीक है, L2 आ गया तुम्हारे पास। अच्छा L3 ले लेते हैं, x इक्वल्स टू जीरो मतलब y एक्सिस, और L4 ले लेते हैं, y इक्वल्स टू जीरो मतलब x एक्सिस। तो हमारा सारा लाइन रेडी हो गया, अब हम इसको बना लेते हैं। ग्राफ हमको एक बनाना है। देखो y का वैल्यू 90 तक जा रहा है हमारा, और x का वैल्यू हमारा जो है मैक्सिमम 50 तक है, तो हमको चलना है इस तरह से। ओरिजिन 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ऐसा चला x, और माइनस दस माइनस बीस ऐसा चला x डैश, और ये रहा दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ, ऐसा हो गया तुम्हारा। चलो अब लाइन खींच लेते हैं हम लोग। पहला बोल रहा है जीरो फिफ्टी फिफ्टी जीरो, तो ये रहा हमारा जीरो फिफ्टी यहाँ पर और फिफ्टी जीरो रहा यहाँ पर, ये हमारा लाइन वन है, तो इसको खींच देते हैं लाइन को, ये हमारा लाइन एल वन है। ठीक है, फिर जीरो थर्टी ये रहा और नाइन जीरो नाइन्टी एक्स यहाँ पे जीरो नाइन्टी, तो जीरो नाइन्टी ये रहा हमारा जीरो नाइन्टी और थर्टी जीरो ये रहा, थर्टी जीरो ये रहा। अब इसको मिला लो तो ये इस तरह से हमारा ये मिल गया हमारा। ठीक है, तो और ये तो तुम्हारा L2 है, L2 है, और हमारा जो है y एक्सिस L3 है और ये हमारा L4 है x एक्सिस, ठीक है। तो ये इस तरह से हो गया। <clears throat> अब देखो यहाँ पर ये वाला पॉइंट अपने को <clears throat> निकालना है। तो देखो यहाँ पर सबसे पहले तो चेक करना है इसका फिजिबल रीजन क्या है। तो वन में जीरो जीरो पुट करो, वन में जीरो जीरो पुट करो तो जीरो प्लस जीरो, देखो यहाँ पर एल वन का निचले हिस्से में जीरो है, एल वन है ये, इसका लाइन का निचला हिस्से में जीरो जीरो है, तो जीरो जीरो पुट करेंगे। तो पुट करेंगे जीरो जीरो तो zero plus zero zero, zero तो फिफ्टी से छोटा होता है। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख पाएंगे, यहाँ पर हम लोग लिख पाएंगे कि x plus y less than equals to fifty represent, represent put कर रहे हैं यहाँ पर zero zero, lower half plane of L one, lower half plane of L one, L one का लोअर हाफ प्लेन हो गया। उसी तरह three x plus y less than equals to ninety, इसमें भी जीरो जीरो रख के देख लेते हैं। तो जीरो एक्स के जगह जीरो रखो, एल टू लाइन है ये ना, एक्स के जगह जीरो वाई के जगह zero less than equals to ninety, ये भी सही है। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ये लिख देना है रिप्रेजेंट लोअर हाफ प्लेन, क्योंकि इस इसमें हम ना जीरो जीरो रख रहे हैं, मतलब ये जीरो जीरो वाला पॉइंट रख रहे हैं और इसको सेटिस्फाई कर गया, इसका मतलब एल टू का नीचे वाला हिस्सा हमारा ही लोअर हाफ प्लेन रिप्रेजेंट कर रहा है, lower half plane of L two, ठीक है। और and x greater than equal to zero y greater than equal to zero represent first quadrant, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट को रिप्रेजेंट करता है, एक्स ग्रेटर देन जीरो और वाई ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, x y greater than zero represent represent first quadrant, first quadrant, ये क्वाड्रेंट हो गया। इसका मतलब ये वाला चीज जो है हमारा, हमारा शेडेड, ये वाला जो शेडेड रीजन है ये क्या है हमारा फिजिबल रीजन है, ठीक है। इसका कॉर्नर पॉइंट देखो, अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर तो आ गया जीरो जीरो, ये वाला आ गया तुम्हारा थर्टी जीरो, ये वाला तो नहीं पता, ये वाला आ रहा है जीरो फिफ्टी, ये आ गया। तो एक पॉइंट अब ये निकालना है, तो इसको सॉल्व करके निकालना है कौन कौन सा एल वन और एल टू से। तो from L one and L two, from L one and L two, तो एल वन है हमारे पास x plus y equal to पचास और एल टू है हमारे पास three x plus y equal to ninety. तो यहाँ पर ले लो माइनस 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 कर लो, तो ये वाई वाई कट गया, तो minus two x equal to minus forty, तो एक्स का वैल्यू ट्वेंटी आ रहा है, ठीक है। अब एक्स का वैल्यू ट्वेंटी डाल देते तो twenty plus y equal to fifty आ गया, तो वाई का वैल्यू थर्टी आ गया, तो एक्स वाई जो आ रहा है हमारा वो आ रहा है ट्वेंटी थर्टी। तो मतलब ये वाला जो पॉइंट है ये ट्वेंटी और थर्टी हमारा ये पॉइंट है ना। तो अब हमारा सारा आ, निकल गया। तो हम लोग अब लिख सकते हैं यहाँ पर कि the shaded region, shaded region is feasible region, feasible region which is bounded and its corner point, its corner point is, इसका जो कॉर्नर पॉइंट है वो है 0 0 30 0 20 30 और 0 50, ये हमारा, ठीक है। अब इसको तो 9 कॉर्नर पॉइंट, कॉर्नर पॉइंट्स और z इक्वल टू, तो z क्या था हमारा, किसको मैक्सिमाइज करना है, फोर एक्स प्लस वाई को, तो z इक्वल टू क्या है हमारा, फोर एक्स प्लस वाई। तो चलो सारा कॉर्नर पॉइंट को अभी यहाँ पे हम लोग को डालना है। तो कॉर्नर पॉइंट है हमारा 0 0, तो इस पर z क्या हो गया, फोर इंटू जीरो तो जीरो ही हो जाएगा ये। फिर क्या है हमारा 30 0, तो z इक्वल टू कितना आया, फोर इंटू थर्टी प्लस जीरो, तो वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी। फिर क्या आ रहा है 20 30, तो z इक्वल टू कितना आ रहा है, फोर इंटू ट्वेंटी प्लस थर्टी, तो ये क्या आ रहा है तुम्हारा फोर इंटू ट्वेंटी प्लस थर्टी, तो एट्टी और थर्टी वन हंड्रेड एंड टेन, और फिर क्या है तुम्हारे पास जीरो फिफ्टी, तो z इक्वल टू कितना आ रहा है तुम्हारा फोर इंटू जीरो प्लस फिफ्टी, तो ये हमारा फिफ्टी आ गया। तो साफ दिख रहा है कि मैक्सिमम वैल्यू कहाँ है हमारा, मैक्सिमम वैल्यू है 120। कब, जब x का वैल्यू 30 और 0 होगा, है ना। तो हो गया मैक्सिमम वैल्यू, लिख लो यहाँ पर maximum value, maximum value of z is 120 when, uh, x y, या फिर एट द पॉइंट लिख देते हैं, x 120 at the point, at the point 30 0, और यही हमारा आंसर है। ठीक है बच्चों, z का वैल्यू जो आया वो 120 आया, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ z, और यही अपने को मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए बोल रहा था, ठीक है, मैक्सिमाइज करने बोल रहा था। ठीक है बच्चों, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 19। तो इस तरह से हम लोगों ने आज, अ, Set 2 पूरा फिनिश कर लिया और आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, अ, सेट 3 अगला सेट को हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही, बाय।